Hello and welcome back to my channel. बात करेंगे इस वीडियो में kpit technologies limited को लेकर के। स्टॉक देखिए अपने सपोर्ट से ही बाउंस देख करते हुए देखने को मिल रहा है पंद्रह सौ नौ रुपए। आज देखिए हुआ क्या, देखिए सुबह से स्टॉक बिल्कुल सरेंडर था क्योंकि आज इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने थे और सुबह से क्लोज ओपनिंग लगभग चौदह सौ पचास रुपए के आसपास हुई और दिन भर स्टॉक ने कोई ऐसा खास मूव नहीं दिया, बिल्कुल एक रेंज में था। और जैसे ही रिजल्ट आए, रिजल्ट काफी अच्छे थे और स्टॉक सीधे लगभग साढ़े छह सात परसेंट तक जंप कर गया। अब देखिए रिजल्ट डेफिनेटली काफी अच्छे आए हैं, स्टॉक अभी भी काफी अच्छा देखने को लग रहा है। तो सारे लेवल्स पर डिटेल्स में चर्चा करेंगे इस वीडियो में kpit technologies limited को लेकर के कि क्या बढ़िया सपोर्ट लेवल है, क्या स्टॉप लॉस लेवल है, क्या टारगेट एक्सपेक्टेड है हमारे शॉर्ट टू मिड टर्म में, सारी चीजों को बिल्कुल बहुत अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो फंडामेंटल अगर देखोगे तो इकतालीस हजार करोड़ पे स्टॉक का मार्केट कैप पहुंच चुका है। स्टॉक भी देखोगे तो 69 का, देखिए लगातार बढ़िया क्वार्टरली रिजल्ट निकल रहे हैं तो स्टॉक थोड़ा सा प्रीमियम पे तो ट्रेड करेगा ही। आर ओ सी आर ओ देखो कितने बढ़िया देखने को मिल रहे हैं। इंडस्ट्री पी देखोगे 35.4 का है। फ्री कैश फ्लो देखोगे 335 करोड़ का देखने को मिला। इंट्रिंसिक वैल्यू पाँच सौ तिरपन रुपए की है। बुक वैल्यू देखोगे तो 78 रुपीज की है। प्रमोटर होल्डिंग 39.5% की, ये थोड़े से जरूर है 50% से ऊपर हम लोगों का जो क्राइटेरिया रहता है उससे थोड़ा सा नीचे ट्रेड कर रहा है। डेट देखोगे तो कोई खास डेट नहीं है, पॉइंट जीरो वन फाइव है, तो इसको हम लोग डेट फ्री भी चाहो तो कंसीडर कर सकते हैं। अगर इसकी क्वार्टरली रिजल्ट जो कि आज का इंपॉर्टेंट वीडियो है, अगर यहाँ से देखोगे तो हम लोग कंपेयर किससे करेंगे, मार्च 2023 के मार्च 2024 से कंपेयर करेंगे। और इसके अलावा जो इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट होगा वो मार्च से कंपेयर करेंगे और यहाँ से और किससे कंपेयर करेंगे हम लोग दिसंबर 2023 से भी मार्च 2024 को कंपेयर करने वाले हैं। तो सेल्स पे बात देखते हैं तो एक हजार एक, एक हजार सत्तर करोड़ की सेल्स हुआ करती थी, अ, मार्च 2023 में, वो बढ़ के हो गई तो लगभग देखोगे तो सेल्स में लगभग 30% की, अ, रेवेन्यू ग्रोथ देखने को हम लोगों को मिल रही है। अगर रिसेंट क्वार्टर से देखोगे तो यहाँ से लिटिल बिट स्लाइटली है, पर अच्छा ग्रोथ है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि ग्रोथ है। पिछली बार बारह सौ सत्तावन करोड़ का था, इस बार तेरह सौ अठारह करोड़ का निकल के आया है। तो ग्रोथ काफी अच्छी क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे भी काफी अच्छी निकल के आ रही है। वाह। दूसरा देखेंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट एक सौ बयासी करोड़ का हुआ करता था, बढ़ के दो सौ बहत्तर करोड़ का निकल के आ गया। और अच्छी बात क्या है, मार्जिन, मार्जिन भी इंप्रूव हुआ, अठारह परसेंट से बढ़कर के इक्कीस परसेंट के आसपास के मार्जिन देखने को मिल रहे हैं, जो कि one of the highest margin अभी तक के हैं।
इसके अलावा देखोगे तो भाई ये तो हो गया कि भाई मार्जिन वगैरह ठीक है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी निकाल लिया आपने। अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि भाई कंपनी को मिल क्या रहा है। तो मार्च 2023 में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट हुआ करता था 112 करोड़ हुआ करता था, अब बढ़ के पहुँच गया है 166 करोड़। क्या जबरदस्त जंप देखने को मिल रही है। लगभग लगभग देखोगे तो मोटा माटी देखोगे तो लगभग 40% के आसपास का जंप देखने को मिल रहा है, 40 नहीं 45% के आसपास हो गया जंप देखने को मिल रहा है। क्यों? क्योंकि मार्जिन में इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। यहाँ पे एक, एक 18% के आसपास मार्जिन थे, अब बढ़कर के 21%, तो इसका भी तो आएगा। तो नेट प्रॉफिट काफी अच्छे निकल के आया, इसी वजह से स्टॉक सीधे 6% के पास जंप करता हुआ देखने को मिला है। प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट भी देख लेते हैं तो लगातार देखो एक कंपनी ने बढ़िया परफॉर्मेंस किया, 2019 से ही काफी अच्छा परफॉर्मेंस, 55 करोड़ का था बढ़ के 148 करोड़ का हुआ, फिर अगेन 147 करोड़ का हुआ, 276 करोड़ का हुआ, 387, 599। तो कंपनी ने लगातार बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है अभी तक। और इसके अलावा अगर हम लोग कंपनी की बैलेंस शीट देखें तो वो भी काफी स्ट्रांग है, 1875 करोड़ की के कंपनी के रिजर्व है। अब भाई आप लोगों को लगेगा कि कंपनी के रिजर्व सिर्फ इतने कम है, और जबकि एक चीज देखने को मिलेगी कि कंपनी, क्योंकि और मार्केट क्या इकतालीस हजार करोड़ का है, तो भाई कंपनी लगातार रिजल्ट तो अच्छे प्रोड्यूस कर रही है, लेकिन जो रिजर्व ज्यादा रिजर्व एक, एक चीज आप देखने को मिलेगी कि रिजर्व में ज्यादा पैसा देखने को हम लोगों को नहीं मिल रहा है, क्योंकि 2019 के आसपास से कंपनी ने काम करना बहुत अच्छे से ऑपरेशन वगैरह को यूज करना स्टार्ट किया। अगर देखोगे तो सेल्स भी 5000 करोड़ के आसपास पहुँच चुकी है और 599 हुआ, तीन सौ सतासी हुआ, दो सौ छिहत्तर, एक सौ सैंतालीस। अगर ऑल टोटल काउंट भी करोगे तो यही कहीं निकल के आएगा, समथिंग अराउंड 2000 करोड़ के आसपास का ही रिजर्व बनता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन कंपनी के रेवेन्यू लगातार काफी अच्छे हैं, तो कंपनी के रिजर्व लगातार बढ़ते रहेंगे और इस कंपनी के रिजर्व बढ़ते रहेंगे, कंपनी के प्रॉफिट्स बढ़ते रहेंगे, क्योंकि इनके पास काफी अच्छा जो ऑर्डर बुक है वो काफी स्ट्रांग है। बोरिंग देखोगे तो कोई ज्यादा खास बोरिंग देखने को नहीं मिलती, सिर्फ तीन सौ उनतीस करोड़ की बोरिंग देखने को मिलती है। कैश फ्लो की बात करें तो मार्च 2024 का कैश फ्लो निकल के नहीं आया है, थोड़ा सा नेट कैश फ्लो में अच्छी बढ़ोतरी पॉसिबल है। शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में एक चीज देखने को मिली होगी कि 39.47% की अभी भी जो होल्डिंग है वो प्रमोटर्स के पास है। और बाकी अगर देखोगे तो एफआईआई ने 26% से करके, तो यहाँ पे एफआईआई ने प्रॉफिट बुकिंग की है और खरीदा किसने है तो डीआई ने खरीद लिया है, तो ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है कि एफआईआई ने खरीदा तो लगा, तो इस चीज को न्यूट्रलाइज कर दिया गया। और तो पब्लिक होल्डिंग भी देखोगे तो इक्कीस पॉइंट फोर नाइन परसेंट की है, जो कि काफी ठीक है, अच्छी है। तो पब्लिक की होल्डिंग कोई ज्यादा देखने को नहीं मिलती है, सिर्फ 20% के आसपास का मार्केट जो मार्केट में फ्री फ्लोट है वो ज्यादा नहीं है। अगर एक चीज में आप लोग देखोगे तो यहाँ पर जो इसके डायरेक्टर है उन्होंने अभी लगभग 20,000 क्वांटिटी खरीदी है पंद्रह सौ सतासी रुपए के प्राइस पे।
तो स्टॉक यहाँ से बिल्कुल अपने सपोर्ट के पास से खरीदी है, फरवरी में खरीदी है, अभी दो तीन महीने हुए हैं, तो काफ़ी ये चीज़ काफ़ी नोटिस करने वाली बात है। और यहाँ पर और चीज़ देख लेते हैं तो नवंबर 2023 में चौदह चालीस रुपये पे यहाँ पे कोई डेजिग्नेटेड पर्सन थे गौतम बाबी सेठी ने यहाँ पर थोड़ी सी क्वांटिटी बेची थी। अच्छी बात है फरवरी 2024 में डायरेक्टर ने खरीदी, क्योंकि डायरेक्टर इसके अभी भी कंपनी पर काफ़ी बुलिश है, रिजल्ट वगैरह काफ़ी अच्छे आने की पूरी पॉसिबिलिटीज है। अब देखिए स्टॉक कोई बहुत ज़्यादा ऊपर ट्रेड नहीं कर रहा है, अभी अभी हाल ही में स्टॉक ने फिफ्टी ट्वेंटी डेज के एक्सपोनेंशियल को भी आज ही ब्रेक किया है, लोग तो बिल्कुल कंसोलिडेट हो गया था लग और देखोगे तो नवंबर 2023 से कंपनी ने कोई खास रिटर्न नहीं दिए हैं और लगभग लगभग देखा जाए तो चार महीने से पांच महीने से ऊपर हो चुके हैं लग, लग, लगातार अब वहीं। तो अब आया है स्टॉक कहाँ पे 200 डेज के एक्सपोनेंशियल के पास में और यहाँ से अच्छा खासा बाउंस दिखा रहा है, वॉल्यूम भी काफी स्ट्रांग देखने को मिल रहे हैं। तो स्टॉक अगर डिप में आता है समथिंग अराउंड चौदह सौ पचास रुपए और इवन अगर तेरह सौ पचास रुपए, तो ये दो लेवल्स मुझे ऐसे लग रहे हैं कि अभी भी एक यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी अभी भी बाकी है। इवन पंद्रह सौ रुपए कोई बहुत बुरा प्राइस नहीं है, मुझे लगता है कि डायरेक्टर पंद्रह सौ सतासी रुपए में खरीद रहे हैं, तो रिटेलर कई बार इस प्रकार से ट्रैप भी हो जाते हैं। तो स्टॉप लॉस अगर की बात करें तो तेरह सौ पचास रुपए के नीचे का स्टॉप लॉस यहाँ पे रख लेना चाहिए। तेरह सौ पचास रुपए के नीचे निकलता है अगर स्टॉक तो भाई अपना जो स्टॉप लॉस हिट करवा लेना चाहिए। और ऊपर की अगर हम लोग टारगेट की करें तो टारगेट्स के लिए एक अच्छी सी ट्रेंड लाइन हम लोग खींचते हैं, सिंपल सी ट्रेंड लाइन जस्ट बिल्कुल इस तरीके से बढ़िया सी ट्रेंड लाइन है बिल्कुल। तो यहाँ तक का हम टारगेट अभी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जो ये रेजिस्टेंस था, अगली बार ये रेजिस्टेंस बना, तो अभी दो रेजिस्टेंस हम लोगों के लिए काम करेंगे। एक ट्रेंड लाइन हम लोग खींचते हैं कुछ इस तरह, तो पहला टारगेट हम लोगों का यहीं तक का रहने वाला है जो कि ये सत्रह सौ पचास रुपए का, और दूसरा टारगेट रहेगा अठारह सौ लगभग लगभग अठारह सौ तीस रुपए का। तो ये दो टारगेट के लिए अभी हम लोग इस स्टॉक में यानी कि सोच सकते हैं। बाकी आप लोगों का अपना व्यूज क्या है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और किसी भी डिसीजन लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह और अपनी रिसर्च भी जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक के लिए धन्यवाद।